सोलन पुलिस चुनाबों के चलते सत्थ हो चुकी है और वे चुनाबों को सफल बनाने के लिए पूरी कोशिश कर रही है यही कारण है कि पुलिस ने विविन नाकों के दुरान हजारों लीटर शराब पकड़ी है और कई NDPS के मामले भी दर्ज किये हैं इन सभी मामलों में अब पुलिस जांच कर रही है कि आखिर पकड़ी के शराब को कहां उप्योग में लाया जाना था सोलन पुलिस चुनाबों के चलते सक्त हो चुकी है और वे चुनाबों को सफल बनाने के लिए पूर जोर कोशिश कर रही है यही कारण है कि पुलिस ने बिविन नाकों के दोरान हजारों लीटर स्राप पकड़ी है और कई NDPS के मामले भी दर्ज किये हैं इन सभी मामलों में अब पुलिस जांच कर रही है कि आखिर पकड़ी के शिराप को कहां प्योग में लाया जाना था और कहीं चुनाबों के दोरान इसे बित्रित करने का करकरम तो नहीं था इन सभी पहलों पर पुलिस की जांच जा रही है और पकड़े के आरोपियों से भी गहन पूछताच की जा रही है अधिक जनकारी देते हुए अतरिक्त पुलिस अधिक्षिक सिभकुमार ने बताया कि 10 मार्च को ही माचल में अचार सहीता लगी थी तब से लेकर आज तक करीबन 45 मामलों में 3000 लीटर शिराप को पुलिस ने भुभीन मामलों में पकड़ा है उन्होंने बताया कि इसके अलावक क्रीबन 16 NDPS के मामलों में चिटाचर्स और अफीम ब्रामत की है उन्होंने बताया कि पुलिस ने सभी सीमाओं को सील कर दिया है और हर आने जाने बाले पर पैनी नज़र रखी जा रही जब से अचार सहिंता लागू ही है तब से पुलिस इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया के अनुसार जो भी इंस्ट्रक्शन्स हैं उनके अनुसार काम कर रही है और डिस्टिक के अंदर सुरक्शा को लेके पूरी तरह हम लोग चौकस हैं तो इसी कड़ी में पुलिस ने कारवाई करते हुए जब से 10 मार्च 2019 से अचार सहिंता जब से लगी है तब से लेके आज तक हमारे 45 केसिस एकसाइस एक्ट के तैद दर्ज हुए हैं जिसमें लग और इवन अफीम के जो डोडे होते हैं उनको रिकवर किया गया है और ये मुहीम लगातार जारी है और किसी भी तरह की अवांचीत असमाजिक गतिविदी को डिस्टिक में नहीं होने दिया जाएगा तो ये था आज दिन बर्क कारेकरम कल फिर हाजर होंगे नएक विदियों के साथ आप चुड़े रहेए अस्टिडिक के साथ नौशकार